आसीम और अभिशेक के फाइट का सिल्पा न उठाया फाइदा भरका दिया यहाँ पर रोहित सेटी को ऐसा तो क्या कर दिया बात है पूरी बात छोड़ी सी रिक्वेस्ट रहे कि कमेंट के बताएगे का आपके फेवरेट कंटेस्टेंट कौन है खत्रोख खिलाडी के लिए अब उसी के साथ यहाँ पर अभिशेक और आसीम जो कि यहाँ पर बिग बॉस के ही कंटेस्टेंट रहे हैं अब दोस्तों यह तीनों ही अपने सीजन में यहाँ पर फैनलिस्ट बने थे आप सबको मालूम है और किसने किसको सपोर्ट किया था वो आप लोग बैतर समझते है नि हम सबने यहाँ पर बिग बॉस 11 में देखा था और सबने अपने अपने तरीके से जज़ज किया था कुछ लोगों को सिल्पा जी बहुत जादा पसंद आया थी और कुछ लोगों को यहाँज़ आप। सिल्पा उतनी पसंद नहीं आयाई थी बट दोस्तो वो contestant बहुत ही अच्छी थी इसके वैसे वह यहाँ पर finalist भी बने थी बट बात कर ले यहाँ पर जो चीज़ हुआ है और कैसे यहाँ पर सिल्पा ने भरकाने की कोशिस यहाँ पर रोहीत सिट्टी के सामने किया है जब अभिशेक और आसीम के बीच में fight वाद बट दोस्तो ऐसा है नहीं अब आसीम इस चीज़ को थो सिर्यस और बिग बॉस वाले अंदाज में लेके चल रहे हैं बट ऐसा हमेसा नहीं होता है हर जगा वो चीज़े नहीं चलती है वहीं पर अभिशेक भी दोस्तो यहाँ पर चीज़ों को इगों में ले लेते हैं और फिर वो यहाँ पर आसीम रियाद से भीरते वे नजर आते हैं जिसके बाद दोनों के बीच में काफी अदा गहमा गहमी हो जाती है और बात धका मुकी तक पहुंचाती है जिसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको मालूम होगा कि खत्रों खिलारी में जब भी इस तरह का को का सो है वो उसके लिए तुम लोग यहाँ पर अपने अपने सीजन में किये होगे सायद बिग बॉस के अंदर बट यहाँ पर यहाँ पर यहाँ चीजे नहीं चलती है लेकिन उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जब फाइट के बारे में पूछा गया रोई सेटी से तो अपर आसीम के तरब जो है वो चीजे करते हैं सर यहाँ पर आसीम को जान पूछ के टारिगेट के जाता है जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर आसीम ही पहले तो बड़ा गया बोला कि सर यहाँ पर मुझे कोई टारिगेट नहीं कर सकता है यह लोग एक ग्रूप है जो मेरे पीछे परेवें बट मुझे इससे फरक नहीं पड़ता है जिसके बाद यहाँ पर बोलते वे नजर आते हैं वो एक फैसला लेते हैं कि मैं एक लास्ट और पहला वार्निंग दे रहा हूं इस तरह की कोई भी हरकत अगर इससों के अंदर दुबारा देखने को मिलती है तो म मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगा जिसके बाद यहाँ पर बहुत जादा गुसे मायाते हैं लेकिन सिल्पा भरकाते भी नजर आते हैं वो बोलते सर इसके लिए तुनको सजा मिलनी चाहिए क्योंकि उन्होंने बहुत जादा उपर जाकर काम किया है दोस्तों आपको क्या